नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज BSc final physics paper two और यूनिट फाइव यानी लास्ट यूनिट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। डिजिटल परिपथ, डिजिटल सर्किट। बच्चों इसमें का क्वेश्चन जो है बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत आसान है, तैयारी आराम से कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, OR gate, AND gate, NOT gate, है ना, नंड गेट, ना sorry NAND gate, NOR gate, X O R gate, X NOR gate, तो ये आपको क्या करना है, पढ़ने हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, पूरा गेट को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, बहुत ही सरल है भाई। उसका आप सत्यता सारणी, ठीक है, सर्किट बना लीजिएगा और उसका संकेत सिंबल बना लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया तरीके से हो जाना है प्यारे बच्चों। और मुझे तो लगता है कि पेपर टू में पूरे पांच यूनिट में सबसे सरल यूनिट यही है, सरल चैप्टर यही है। तो सबसे पहले इसको तैयार कर लीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक। तो चलिए आइए देखें क्या है इसमें। देखो सबसे पहला, ऐसे तो मैं क्वेश्चन बनाकर दिया हूं आपको, लेकिन मैं कहूंगा कि आप आर गेट, एंड गेट, है ना, उसके बाद NOT gate, NOR gate, NAND gate, X OR gate, X NOR gate, ये सबको अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट है। तो मैं ऐसे तो दे दिया हूं। तार्किक द्वार किसे कहते हैं, निम्न द्वारा, निम्न द्वार को समझाइए, एंड आर नॉट, यानी इसमें पूरा बताना है आपको, ठीक है ना। सार्वत्रिक द्वार किसे कहते हैं, तो सार्वत्रिक द्वार दो ही है हमारे पास, एक नंड और नार। इसी को हमको इसके मूलभूत द्वार किस प्रकार प्राप्त करते हैं इसके द्वारा इसको बताना है। सी भाषा को समझाना है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट हमारा है बहुप्रोग्रामी तंत्र को समझाना है। शब्द संसाधक से क्या अभिप्राय है इसको भी समझाइएगा। बुलियन बीजगणित के नियम को समझाइएगा, बस छोटा छोटा नियम है, ठीक है ना। और डिमार्गन का नियम लिखिए तथा सिद्ध कीजिए। तो डिमार्गन का नियम मालूम है ना, ए प्लस बी का dash, A dash into B dash, A into B का dash, A dash plus B dash. तो उसका ट्रूथ टेबल बना करके आप अच्छे से समझा दीजिएगा। तो ये सबसे पहले इस यूनिट को तैयार कीजिए, बिल्कुल दस में दस नंबर आपको मिलना है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, ठीक। तो चलिए इस तरीके से आपका पूरा पेपर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। हमने फर्स्ट पेपर का भी दिया और सेकंड पेपर का भी दिया। बस आपको पढ़ना है। यदि इसको पूरे जितना भी दस यूनिट का हमने दिया है यदि पढ़ लिया तो बिल्कुल बहुत अच्छा नंबर आने वाला है प्यारे बच्चों। हमें जरूर याद करेंगे आप एग्जाम के बाद, ठीक है प्यारे बच्चों। तो चलिए आज का क्लास यहीं तक रखते हैं। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।